लाइट व शेडो। अब हम सीखेंगे कि ब्रश स्ट्रोक से लाइट व शेडो कैसे बनाए जाते हैं। पहले शेडिंग का तरीका देखते हैं। इस पिक्चर में दो फूल दिखाए गए हैं। एक में पकड़ियों के बीच में अंतर है, जबकि दूसरे में पकड़ियों मिली हुई है। इन दो प्रकार की पकड़ियों को अलग अलग तरीके से पेंट करना है। डिज़ाइन मिलने पर हमें रंग तय करना है। एक ही रंग करेंगे तो डिज़ाइन आकर्षक नहीं दिखेगा। आकर्षक बनाने के लिए हमें लाइट व शेड देना होगा। दिए हुए डिज़ाइन या कपड़े के मान से पहले सही रंग का चुनाव करना चाहिए। लाइट शेड तैयार करने के लिए उस वो रंग लेकर उसमें सफ़ेद पेन मिलाना चाहिए। यहाँ हम ब्राउन शेड ले रहे हैं। सफ़ेद पेन से लाइट शेड बनाया गया है। उसमें सफ़ेद पेन मिलाने से लाइट शेड बना है। ये लाइट शेड आधी आधी पकड़ियों पर लगाया गया। ब्रश को धोकर वो साफ़ करके शेष आधी पकड़ियों पर ब्राउन शेड लगाए। अब यहाँ पैलेट पर मैंने दो रंग लिए हैं, लाइट शेड और उसी का गहरा शेड। दोनों शेड साफ़ अलग नज़र आ रहे हैं। अब धोकर साफ़ किया हुआ ब्रश लेकर दोनों रंगों को एक रस कर लें। इस तरीके से यदि सभी पकड़ियों सुंदर बनाई गई है तो हमें एक बढ़िया डिज़ाइन मिलेगा। लाइट शेड पेंट करने के बाद सेंटर में एक दूसरा रंग पेंट किया गया। अब सेंटर का रंग अलग ही नज़र आ रहा है। पेंट सूख जाने के बाद ब्राउन से अधिक गहरे रंग से बाहरी लाइन बनावें। बाहरी लाइन डिज़ाइन के रंग से अधिक गहरे रंग की होना चाहिए।